हम देख रहे हैं कि किस तरह से पूरी विश्व में, पूरी दुनिया में प्रकृति का प्रकोप इस टाइम चल रहा है पूरी दुनिया के अंदर करोना के वज़े से लोग दुखी है प्रकृति के सामने सब लोग बेबस हो जाते हैं कितने शक्तिशाली देश, अमरीका, स्पेन, इंगलेंड, फ्रांस, इटली, आज से 3-4 महीने पहले, आप सोच सकते थे कि एक ऐसा टाइम आएगा जब इतने शक्तिशाली देशों के अंदर इस तरह की महमारी फैलेगी, पूरे विश्व के अंदर इस तरह की महमारी फैलेग कि लोग इतने बेबस हो जाएंगे प्रकृति के सामने हम सोच भी नहीं सकते थे हम इसे प्रकृति बोलने हैं हम इसे अल्ला बोलने हम इसे इश्वर बोलने हम जो मर्जी बोलने हैं लेकिन प्रकृति बहुत शक्तिशाली है और इनसान उसके सामने बेबस हो जाता है और इतिहास में हमने देखा है कि जब जब इनसान ने प्रकृति के नियमों को नहीं माना तब तब प्रकृति ने अपना प्रकोप दिखाया है गीता में भी लिखा है न कि हमें मानव जीवन मिला है दूसरों की सेवा करने के लिए कि हम अपनी जिंदिगी का एक एक पल दूसरों की सेवा में बिताएं और अगर कोई हिंसा फैलाता है नफरत फैलाता है तो वो प्रकृति के खिलाफ काम करता है वो इश्वर के खिलाफ काम करता है वो अल्ला के खिलाफ काम करता है मुझे बहुत दुख होता है कई बार कि आज इतनी कठिन परिस्थिती के अंदर भी कुछ लोग ऐसे हैं जो हिंदू और मुसल्मान के बीच में नफरत फैलाने की कोशिश कर रहा है सोशल मीडिया पे मैं देखता हूँ कि इतने नाजुक दौर से जब पूरी दुनिया गुजर रही है इतने नाजुक दौर से जब अपना देश गुजर रहा है तब भी कुछ लोग हिंदू और मुसल्मान भाईयों के बीच में नफरत फैलाने की कोशिश कर रहे हैं उस किसम के वीडियो डालते हैं हमारा देश आगे बढ़ेगा जब ये पांचों उंगलियां एक मुठी की तरह एक साथ काम करेंगी जो लोग हिंदू और मुसल्मान के बीच में नफरत फैलाने की कोशिश करते हैं वो केवल प्रकृती के खिलाफ काम नहीं कर रहे हैं वो भारत के साथ भी गद्दारी कर रहे हैं देश के साथ भी गद्दारी कर रहे हैं सभी धरम और सभी जातियों के लोग जब मिलके एक साथ एक मुठी की तरह काम करेंगे तभी देश आके बढ़ेगा तभी इंसानियत आके बढ़ेगी तभी मुल्क आगे बढ़ेगा और तभी हम करूना से लड़ पाएंगे